नमस्कार वच्चों आपका स्वागत है मेरा यूटीब चेनल मैंसी तमरजा में इस वीडियो में हम जो मिट टर्टा एक्जामनेशन हुआ है दोजार चोविस परचिस का फर्स्ट अप्टूबर को उसका क्लास टेंथ का मैथमेटिक्स बेसिक का आंसर लेकर को पस्थित हूँ इस में इस वीडियो में हम सेक्शन बी की बात करेंगे जो दो मार्च का है आईए सवाल की तरफ चलें पहला सवाल कह रहा है जो दर्स आईए यह एक अभाज संख्या है की नहीं है तो देखे अभाज संख्या के लिए यहां पे देखे यह दो टर्म है यहां से 1 तर्फ प्लस या माइनस लेकर करके तर्म की संख्या बढ़ती है, पदों की संख्या घटती है तो दो पद है, तो इसमें और इसमें क्या common है, ग्यारा common है, तो 11 इदारा आगया, कुछ बच्चे इसको multiply करते हैं, तो वो भी सही है लेकिन उसमें time taking हो जाते हैं, इसम हो गया 19 और 23 और इधर से बचा तीन अब आपको multiply नहीं करने अब इसके more than two factor हो जाएंगे क्योंकि 11 भी factor हो जाएगा तो इट है more than क्योंकि एक और इट सेल्फ के अलब आवे हमने multiply नहीं किया है multiply करते तो उसका अंतिमंकाता तो वो भी है और उसके बीच वाला 11 भी आ गया तो इसके बाद पास कम से कम तीन टर्म तो होंगे ही तो इठाज more than two terms and two factor so this is का प्राइम नंबर अब इसी में अगला कहरा अभाज गुनन खंड विदी से 84 और 144 का HCF ग्याद कीजिए तो 84 और 144 को हम एक साथ ही कर सकते हैं HCF ग्याद करना है तो जो दोनों में कट रहा है उसको लेंगे तो यहां पर दो देखिए दो से दोनों जा रहा है तो यह हो जाएगा आप अलग-अलग भी कर सकते हैं अलग-अलग ही कर लिजिए इसको दो से करें तो यह हो जाएगा 42 फिर 2 से डिवाइड करेंगे तो यह जाएगा 21 फिर 7 से या 3 से डिवाइड करेंगे तो यह 7 यह प्राइम नंबर है 244 को देखे 2 से तो यह हो गया 72 फिर 2 से देखेंगे तो यह हो गया 36 फिर 2 से डिवाइड करेंगे तो यह होगा से इस दोनों में कौन सा कॉमन दिख रहे हैं दो दो बार है और एक तीन बार है तो इस तरह से इसका HCF हो जाएगा HCF बरावर में चार तिया बार 12 हो जाएगा नेक्स सवाल देखते हैं कहरा है यदि A बरावर में 30 डिगरी और B बरावर में 45 डिगरी है तो इसके वेल्यू निकालना है तो आप इसका वेल्यू निकाले sin 30 degree हो जाएगा और cos 45 degree हो जाएगा plus cos 30 degree हो जाएगा और sin 45 degree हो जाएगा अब जब हम इसको solve करते हैं तो sin 30 का value 1 by 2 होता है और यह होता है 1 by root 2 और plus में cos 30 की value होता है root 3 by 2 और plus में यह होगा 1 by root 2 तो LCM लेंगे तो यह हो जाएगा 2 root 2 और यह हो जाएगा 1 और plus root 3 तो यह हो गया इसका answer और नीचे में root 2 हम उपर या तो यह छोड़ दे पहला equation है 3 sorry x minus 3 y is equal to 7 है और दूसरा कह रहा है 3 x minus 3 y is equal to 5 है तो यहाँ पर दोनों सेम है denominator तो हम इसको equation 1 और इसको equation 2 माने अब क्या करें 1 minus 2 से क्या हो जाएगा यह हो जाएगा x minus 3 y is equal to 7 और 3 x minus 3 y is equal to 5 है और minus करें दूसरे से तो यह चिन बदल जाएगा अब यह तो कट गया यह हो जाएगा minus 2 x बराबर में 2 तो x बराबर में हो जाएगा minus 2 minus 2 by 2 जिसका I value minus a अब किसी equation में रखने हैं तो x का मान समी करन 1 में रखने पर क्या हो जाएगा इसमें रखते हैं तो minus 1 और minus 3 y is equal to 7 हो जाएगा तो minus 3 y is equal to 8 हो जाएगा इदर से करेंगे तो y is equal to हो जाएगा 8 by minus 3 यानि minus 8 by 3 तो इस तरह से x बराबर में minus 1 और y बराबर में minus 8 by 3 इसका आँसर आगा नेक्स्ट देखते हैं यहां पर आपसे पूछ रहा है नो एक राइट एंगल ट्रेंगल इसको बनाने के लिए हम रख दे तो शुगदा जनक होगा यह 9 मीटर उचा है और इसकी परचाई 9 रूट 3 मीटर है तो उस समय यह उन्नतांस यानि यह थीटा पूछ रहा है तो देखिए इसमें आप इसका और इसका रिलेशन निकालने के लिए 10 ठीटा बरावर में आप लिखेंगे 9 बाइ 9 रूट 3 तो 9 से 9 कट गया यानि 1 बाइ रूट 3 तो 1 बाइ रूट 3 10 में कब बनता है यह 10 30 डिगरी में बनता है तो ठीटा बरावर में 30 डिगरी आ गया अब कह रहा है उसी समय उसी समय नो मीटर लंबी परचाई बनाता है उसी लंबाई का एक और राइटेंगल इसमें कह रहा है जो कि एक और राइटेंगल मलब एक और नो मीटर उचा खंबा है और नो ही मीटर परचाई बना रहा है तो यहां पर थीटा कहरा है निकालने के लिए तो यह थीटा बराबर हो जाएगा 10 थीटा बराबर में 9 by 9 यह कट करके 1 होगा 10 में 1 कब होता है 10 45 डिगरी में होता है 1 तो इस तरह से थीटा बराबर में 45 डिगरी होगा तो एक में हो जाएगा दो इसमें एक कौन बन जाएगा 30 डिगरी और 45 डिगरी इसका आंसर हो जाएगा नेक्स सवाल देखते हैं इसमें कहा रहा है बहुपद के शुन्या ग्याद करने हैं तो आपको solve करना होगा 4x square minus 4x plus 1 तो यहाँ पर देखें यह हो जाएगा इसको multiply करेंगे तो 4 हो जाएगा 1 into 4, 2 into 2, 2 यह बनता है तो किसका जोड 4 हो रहा है तो इसका जोड 4 हो रहा है तो यहाँ पर यह रखेंगे तो यह हो जाएगा 4x square minus 2x minus 2x plus 1 अब इसमें से क्या कॉमन तो 2x कॉमन इधर से बचा 2x minus 1 और इधर से minus 1 कॉमन तो 2x minus 1 2x minus 1 और इधर से 2x minus 1 0 के लिए शुन्यक के लिए 2x minus 1 is equal to 0 होगा या 2x minus 1 is equal to 0 होगा और दोनों में एक्स बरावर में 1 by 2 यहाँ भी और एक्स बरावर में 1 by 2 यहाँ तो आगया x बरावर में 1 by 2 और 1 by 2 अब यहाँ पर कह रहा है जो कि एक दुई गहात बहुपद गहात की जिसके शुन्यक दिये हुए हो तो शुन्यक दिये हुए है तो शुन्यकों का योग यानि x square और माइनस शुन्यकों का योग तो माइनस 3 प्लस 5 और x होता है और प्लस सुन्यकों का गुना नफल माइनस 3 और इंटू 5 होगा अब करें इसको x square और यह हो जाएगा इसको solve करेंगे तो 2x और यह माइनस का है तो 2x और माइनस 15 इसका answer है और भी इस तरह के कई multiple हो सकता है तो यह हो गया यह था खंड सा का खंड पार्ट बी का solution उमीदे समझ में आओगा अच्छा लगे तो लाइक सब्सक्राइब सेयर जरूर करें धन्यवाद